Hello and welcome back to our channel पढ़ाकू लोग My name is C.S. पायल वोपली and आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कंडिशन्स क्या होती हैं और वो वारंटी से कैसे डिफरेंट होती हैं ये दोनों ही टॉपिक्स सोगा से पिक किये गए हैं और इस आक्ट के और बहुत सारे टॉपिक्स पे अल्रेडी वीडियोस बनी हुई हैं जो चैनल पे अवेलिवल भी हैं आपको बस क्या करना है यहां आई बटन में एक प्लेलिस का लिंक होगा उस पे जाना है और आप सारे वीडियोस देख सकते हैं चलिए वापस आते हैं conditions and warranties पे इन दोनों topics को समझाने से पहले न मैं आपको एक और concept समझाना चाहती हूँ जो इसका base है देखे जब भी दो इनसानों के बीच में sale का transaction होता है sale का contract होता है तो contract होने से पहले इन दोनों में बहुत सारी बातचीत होती है वो बातचीत किस किस तरह की हो सकती है एक दो example से समझ लेते हैं वो ऐसे imagine करिए X buyer था जिसे Y से जो कि seller था कुछ खरीदना था क्या खरीदना था फ़र से lipstick खरीद नहीं थी तो X Y के पास गया और उसने बुला कि मुझे red color की lipstick चाहिए that to liquid form में ठीक है वो भी liquid वाली ये थी इसकी demands अब Y जब X को serve कर रहा होगा तो उसे make sure करना होगा कि वो lipstick वही दिखाए उसे जो red color में हो और liquid हो वही पे Y ने X को बोला कि हमारे यहाँ पे एक offer चल रहा है जिसके चलते हुए हम lipstick के साथ lip balm free में दे रहे हैं क्या बोला वाई ने कि हम lipstick के साथ lip balm free दे रहे हैं अब जब वो sale कर रहा होगा X को lipstick तो उसे make sure करना होगा कि वो साथ में lip balm भी दे ये जो चीजे हैं ना ये जो बातचीत है जो contract से पहले हो रही है इससे हम law की language में बोलते हैं stipulation stipulation का मतलब होता है शर्थ so contract से पहले जो शर्थे रखी जाती है दोनों parties की तरफ से उसे हम stipulation का नाम देते हैं सोगा में अब ये stipulation ऐसी भी हो सकती है जो contract के लिए बहुत ज़ादा important हो और ऐसी भी हो सकती है जो contract के लिए उतनी ज़ादा important ना मतलब सारी stipulations equally important नहीं होती है इन मैंसे कुछ stipulation बहुत ज़ादा important होती है जिनके बिना contract में आगे बढ़ा ही नहीं जा सकता और कुछ stipulations ऐसी होती है जिनके बिना contract में आगे बढ़ा जा सकता है लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ penalty चार्ज की जाती है I hope आपको stipulation का मतलब समझ में आ गए अब यह stipulations को ही ना हम दो पाट्स में bifurcate करते हैं one is condition another one is warranty अब हम समझेंगे इन दोनों concepts को condition को समझने के लिए हम example लेंगे इन दोनों इनसानों का जिसमें हम इसको नाम देते हैं salesperson X का और इसको नाम देते हैं customer Y का चीक है so customer Y को basically अपने लिए laptop खरीदना था यह गाए salesperson X के पास और इन्होंने बोला एक ऐसा laptop दिखाईए जो बहुत बढ़िया चले बहुती स्मूथ चले, बहुती मक्खन की तरह चले इन्होंने क्या बोला कि भई मुझे एक ऐसा laptop चाहिए जो कि बहुती मक्खन की तरह चले यह क्या थी इनकी stipulation थी अब salesperson X ने इन्हें एक laptop दिखाया और यह देके sale complete कर दी मतलब इनसे पैसे ले लिया और यह laptop उन्हें बेज दिया, तो इनके बीट में sale complete हो गई अब भई, जब customer वाई भाई साब अपने घर गए और उन्होंने laptop खोल के देखा, तो उन्हें पता चला laptop की screen तो पूरी चटकी हुई है मतलब उसमें तो पूरे cracks कस्टमर वाई ने रखी थी sale होने से पहले, contract होने से पहले, salesperson X में उस शर्ट का मान नहीं रखा, उन्होंने ऐसा product उसे नहीं बेचा, जो उन्होंने demand किया था अब ऐसे में आप मुझे बताईए क्या customer वाई के साथ सही हुआ उसने almost पचास हजार खर्च कर दिया laptop खरीदने में और घर गया तो laptop तो काम का ही नहीं निकला, क्या यह सही हुआ वाई के साथ obviously आपका answer भी होगा no, बिल्कुल भी सही नहीं हुआ तो यहाँ पे हमें दिलवाना है वाई को नियाए कैसे दिलवाएंगे Y को नियाए ऐसे मिलेगा कि Y जाएगा salesperson X के पास वापिस और बोलेगा कि मैंने तो आपको बोला था मुझे एक चलता हुआ laptop चाहिए जो मक्खन की तरह चले आपने तो मुझे बेकार सा भंगार सा laptop उठा के दे दिया that's not fine, मैं इस contract को void मानता हूँ क्यूंकि आपने मेरी stipulation का मान नहीं रखा अब यहाँ पर मैं आपको बता दू salesperson X के पास कोई और option नहीं है उसे ऐसी transaction को void मानना पड़ेगा उसका reason क्या है? उसका reason यह है कि यहाँ जो stipulation थी वो बहुत important nature की थी जिसके बिना contract में आगे नहीं बढ़ा जा सकता अगर आप उस stipulation का मान नहीं रखेंगे तो contract खारिज हो जाएगा खतम हो जाएगा, risk kind हो जाएगा ऐसी stipulations जो contract के लिए बहुत ज़ादा important होती है और उनकी पूर्ती ना होने पे contract void हो जाता है ऐसी stipulations को हम conditions का नाम देते हैं बोले तो यह जो इन्होंने बोला था customer Y ने कि मुझे एक चलता हुआ laptop चाहिए जो मक्खन की तरह दोड़े बत मक्खन की तरह चले ठीक है यह stipulation इतने ज़ादा important nature की थी कि अगर वो पूरी नहीं होगी तो contract क्या हो जाएगा contract हो जाएगा void so जब भी किसी contract में condition की fulfillment नहीं होती है तो contract void डेकलेर हो जाता है क्योंकि condition एक बहुती essential stipulation होती है it says a condition is an essential term in a contract or sale that goes to the root of the agreement condition एक बहुती important essential term होती है contract में कौन से contract में? sale के contract में और इसके बिना contract आगे नहीं भड़ सकता है it is the key element that defines the rights and obligations of the parties involved the performance or non-performance of a condition is considered crucial to the validity and enforceability of the contract condition की fulfillment उसकी performance or non-performance पे बेस्ट होगा की contract आगे बढ़ेगा enforceable हो पाएगा valid के लाया जाएगा की नहीं के लाया जाएगा so condition अगर फुल्फिल हो जाती है contract वालिट के लाया जाएगा condition अगर फुल्फिल नहीं होती है तो contract क्या हो जाता है void declare हो जाता है चली अब और ज़्यादा आपको clarity आजाएगी condition में जब हम warranty को समझ लेंगे warranty को समझने के लिए फिर से हम example लेते हैं salesperson X का इस example में salesperson X बेच रहा है cycle Y इनकी shop में आए being a customer उन्होंने पूछा X से कि आपकी shop की best cycle कौन सी है X ने ये cycle Y को दिखाई और इसके बारे में अलग-अलग specifications देने लग गए इसके बारे में description देने लग गए कि ये cycle मकन की तरह चलती है ये cycle इतनी तेज स्पीड पे चलती है कि कभी-कभी bikes को भी पीछे छोड़ देती है ये cycle पे कभी भी आपको jumps का एहसास नहीं होगा ये cycle जब चलती है तो बिल्कुल भी आवाज नहीं करती है ये cycle बिल्कुल मकन की तरह चलती है Y ने ये सारी चीज़े सुनके ये cycle इन से खरीद ली मतलब इन दोनों के बीच में हो गया sale का transaction बट फिर हुआ क्या कि Y जब ये cycle चला रहे थे तो no doubt ये बिल्कुल मकन की तरह चल रही थी जहां पे भी road पे bumps आ रहे थे वहाँ पे इस cycle पे एहसास तक नहीं हो रहा था ये cycle बहुती speed में भी चल रही थी लेकिन when it comes to sound तो हलका फुलका sound इस cycle से हो रहा था cycle चलाने पे Y, X के याँ वाच गए ये बोलते होए कि आपने तो मुझे दोखा दे दिया आपने तो वो जो बताया था description उसमें एक point match नहीं करता मैं तो इस contract को void declare करना चाहता हूँ मैं तो इस sale को courage करना चाहता हूँ X ने बोला Sir, आपको cycle चाहिए थी चलाने के लिए चाहिए थी मखन की तरह चलती वैसी cycle चाहिए थी ये सारी चीज़े मैंने fulfill की न ये basic requirements थी न इनमें तो कोई कमी नहीं आई न हाँ, अगर अवाज उसमें उपर नीचे हो रही है वो इतना बड़ा मुद्दा नहीं है कि जिसकी वज़े से आप contract को courage करते बट हाँ, फिर भी अगर आपको लगता है कि मैंने आपका नुकसान किया है तो मैं आपको damages का compensation देने के लिए तयार हूँ लेकिन contract void तो नहीं होगा यहाँ पे जो X ने बोला वो बिल्कुल सही था यहाँ जो कमी गई है न चीज में, जो item में कमी गई है जो stipulation पूरी नहीं हुई वो इतने बड़े नेचर की नहीं है जिसकी वज़े से contract void declare हो जाए वो एक छोटी मोटी सी चीज है जो quality fitness performance के उपर बेस है तो इतनी सी चीज पे हम contract को void declare नहीं करते हैं, राधर हम damages का compensation देते हैं अच्छल मैं बोलू, तो ऐसी stipulations जो की उतने जादा important nature की नहीं है कि जिनकी पूर्ती ना होने पे contract खारिज हो जाए ऐसी stipulations जिनकी पूर्ती ना होने पे सिर्फ और सिर्फ आप damages claim कर पाएं, compensation ले पाएं, ऐसी stipulations को हम बोलते हैं, warranties so warranty basically ancillary term होती है contract में main essential part नहीं हो तो contract का, वो चीज़े जो side में additional होती है, वो होती है अगर ये पूरी नहीं हो तो हम contract को खारिज नहीं करते हैं rather हम damages जो भी हुए होते हैं उनकी compensation दे देते हैं ये चीज़े relate कर सकते है quality, fitness और performance so conditions क्या थी? ऐसी essential stipulations थी जिनके बिना contract में आगे बड़ा ही नहीं जा सकता अगर उनकी पूर्ती नहीं होतो लेकिन warranties on the other hand ऐसी stipulations होती है जिनकी पूर्ती अगर नहीं होती तो damages claim किये जाते है contract void नहीं माना जाता है तो ये थोड़ी सी less important nature की होती है जबकि condition जादा important nature की होती है यहां यह बोलते है definition the condition are the fundamental purposes of the contract किसी भी contract का fundamental purpose होता है वो condition के लाया जाता है जैसे laptop वाले example में obviously laptop का क्या काम था चलने का काम था इस पे काम करना था किसी भी इंसान को तो ये इसकी basic requirement थी basic purpose था इसका वो पूरा नहीं होगा तो वो condition के लाया जाएगा और इसकी पूरती ना होने पे contract को void declare किया जाता है जबकि warranty secondary promises होते है वो जो additional performances होते है ना basic performances के साथ उनको बोला जाता है promise condition central होता है contract के लिए लेकिन warranty supplementary होती है importance यह directly affect करता है contract के core को यह इतना साथा essential नहीं होता important नहीं होता breach इसके breach से contract ही terminate हो जाता है लेकिन warranty के breach से सिफ और सिफ claims मिलते है section यह सोगा के section 12 sub section 2 में cover किया गया है जबकि यह सोगा के section 12 sub section 3 में cover किया गया है available remedy इसमें आप ना सिर्फ contract को खारिज करते है cancel करते है void करते है बट साथ में damages भी claim करते है यहाँ आप सिर्फ और सिर्फ damages claim कर सकते है यहाँ पर आप contract को खारिज नहीं कर सकते है चेक है so conditions वो चीजे जो बहुत जादा important है जिनके बना contract अगे नहीं चलेगा void हो जाएगा अगर पूरी नहीं होंगी warranties वो चीजे जो बहुत जादा important नहीं होती additional nature के होती है जिनके पूरे ना होने पे contract तो void नहीं होता लेकिन आपको damages जरूर देने पड़ते है now I hope आपको condition और warranties lifetime के लिए याद हो गया है अगर ऐसा है hit the like button और ये विडियो को अपने दोस्तों के साथ प्लीज शेर कर दीजे और खुद भी इस चैनल को subscribe करते हुए जाहिएगा that's it thank you so much for watching this video